हलो दोस्तों मैं हूँ आपका हो सिसुफ जैक्स तो हो सकता आवाज थोड़ी कमी मिले क्योंकि रमजान है तो थोड़ा प्यास लगावाए खेर यहां पर में बात करने वाले हैं अपडेट को जो मिल चुका है रिडमी 6 को रिडमी नोट 6 प्रो को उसके बाद रिडमी नोट नहीं रिडमी 6a को ठीक है दस तीन दो जीरो का अपडेट बहुत सारे डिवाइस को मिल चुका है तो यहां पर आपको और कई सारे लोगों को लग रहा है मुझे भी शायद लग है कि हो सकता है कि नोट 5 प्रो का जो नया अपडेट हो सकता है वो आपको दस तीन दो जीरो देखने को मिले और हो सकता है कि दस तीन दो जीरो के साथ साथ आपको एंडरॉइड पाई भी देखने को मिल जाए तो यहां पर इसके चांसे कितने परसंट हैं और कितने परसंट नहीं है और क्या मिलेगा आपको पाए मिलने के बाद इन सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो सबसे पहली बात कि यह किसी को नहीं पता है कि 10.3.2.0 के अपडेट में आपको Android Pie Note 5 Pro में मिल ही जाएगा क्योंकि Redmi 6 6A इन दोनों के अंदर तो नहीं मिला 10.3.2.0 तो मिला लेकिन इनको पाए तो नहीं मिला पाए सिर्फ Note 6 Pro को मिला और Note 6 Pro में जो बीटा अपडेट शुरू हुआ था उसके करीब करीब एक महीने बाद Note 5 Pro में पाए बीटा अपडेट शुरू हुआ था ठीक है और Note 6 Pro को बीटा अपडेट में पाए आए वे तकरीवन तकरीवन दो महीने से उपर हो चुका है और Note 5 Pro को एक महीने से उपर हो चुका है तो यहाँ पर यह कहना मुश्किल है कि मतलब बहुत जल्द एक हफते या 10 दिन के अंदर आपको Android Pie देखने को मिल जाए Note 5 Pro में या 10-3-2-0 का अपडेट देखने को मिल जाए इतना तो confirm है भाई कि एक से डेड़ महीने के अंदर अब आपको Android Pie तो मिल जाएगा ठीक है तुरत नहीं मिलेगा यह हो सकते है तुरत भी मिल जाए और सबसे पहले चाइना स्टेबल को मिलेगा उसके बाद हिंडिया स्टेबल को मिलेगा इस बात को याद रखना अब update में आपको क्या कुछ मिल सकता है तो Android Pie के साथ आपको application के अंदर face unlock का feature मिलेगा यह confirm है gallery के अंदर clip का option मिलेगा यहाँ पर आप देख सकते हो clip यह Redmi Note 6 Pro का screenshot है यहाँ जो आप clip देख रहे हैं इस clip की help से आप photos से जो है video बना सकते हैं तो यह आपको देखने को मिलेगा दूसरा चीज़ आपको जो है charging time battery icon जो है वो थोड़ा सा change होगा Note 6 Pro में भी हुआ है और Note 5 Pro में पाई मिलने के बाद होगा navigation bar जो है पाई वाला हो जाएगा camera quality थोड़ी सी improve होगी ठीक है beta में भी अच्छी चल रही है battery improve होगा beta में भी improve है और stable के Note 6 Pro में भी improve है game booster जो है आपको मिल सकता है Note 5 Pro के stable में जब वो पाई लाएगा कुछ lacks भी आएंगे minor जो के common सी बात है redmi के साथ उसके बाद आपको उसके अंदर camera to API नहीं मिलेगा ठीक है dark theme मिल सकता है नहीं भी मिल सकता है बाद में मिले मतलब एक ही update के साथ नहीं मिल सकता है या मिल भी सकता है उसमें confirmation नहीं है तीसरा चीज 4K recording नहीं मिलेगा यह सारी चीज़े जो है आपको पाई के साथ मिलने वाली है पहले update में मैं पहली update की ही बात कर रहा हूं दूसरे तीसरे चौथे update में पता नहीं क्या कुछ मिल जाए सिर्फ पहले update की हम बात कर रहे हैं मिलेगा तो उसके बाद जो है आपको changes देखने को मिल सकते हैं आपके phone के अंदर अब जब तक कि वह update आता नहीं है आप लोग wait कर सकते हैं या फिर आप beta में switch कर सकते हैं जैसा कि अब आप देख सकते हैं अभी हमारे device में कोई भी update नहीं है कब तक मिलने वाला है और यह बिलकुल जरूरी नहीं है कि 10,3,2,0 में ही आपको पाई मिल जाए और 10,3,2,0 भी आपको मिल ही जाए हो सकता है आपको 10,3,4,0 मिले maybe possible तो इस वीडियो में आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए होग ग्रेट डे वीडियो छे लिए तब में मिल जाए वीडियो में तब तक के लिए बाए